नमस्कार मित्रो आजे आपड़े वेदेना सम्मात सुक्तो ने दार्षानिक सुक्तो वी से बात करवा भिगास आया शे मारिशा से बिराजला डॉक्टर अजीद बैठाकोर संस्क्रूद विभाग अज्यक्स स्पी उन्वर्शिटी सम्मात सुक्तो नी रजुवात कर से डॉक्टर अजीद बैठाकोर आजे वाद करवी छे नदी विश्वा मित्र सुक्त ना संदर्वे सम्मात सुक्तो नी आएवू शुक्त छे जे प्रक्रूति अने मानुव चेतना नो रदै संवात प्रगट करेश आम वेदतो मानुव जाती नी प्राचिन्तम कवी दा पन आपने भार्तियो एने अप अवरूशे परमात्माना निश्वास रूपे जोई ये छे अस्य महतो भुतस्य निश्वासितम एतद यत रुगवेदो यजूर वेदः सामवेदो अथरवांगी रसा शत्पथ ब्राम्मन कहेज आरंभे केवड प्रजापती हता तेमने प्रजननी इच्छा जागी तेमने तप थी प्रुथ्वी अंतरिक्ष अने आकाश जन्माव्या तेमा थी अगनी वायू निसूर्य उत्पन कर्या आ त्रणे ने तपो मै कर्या एटले अगनी थी रुगवेद, वायू थी यजूर्वेद, अने सूर्य थी सामवेद उद्भव्या मनुस्मृती पन आ वात नो पड़ घोपाडेश आम वेद अनादी पन अधुनिक पास्चात्य विद्वानों जेमके मैक्स मुलर इस्वी सन्पूर्वे बार्सो नो समय वेद नो गणे याकोबी इस्वी सन्पूर्वे 15.000 नो समय गणे पिलक इस्वी सन्पूर्वे 6.000 नो समय माने चे वेद नो महत्व प्रामाणिय अने परिमान अध्भुत छे मनुस्मृती वेद ने परमधर्म अने अन्यसवने उपधर्म कहे छे तम ह्यस्याहु परमधर्मम उपधर्मोन्य उच्यते एनु कारण छे पित्रुदेव मनुष्यानाम वेदस्चक्षु सनातनम वेदनी प्रमाण भुत्ता अबाधित अने सर्व व्यापी छे तेथी कहवायू छे भूतम भव्यम भविश्यम च सर्वम वेदात प्रसिध्यती मनु महराजे एवाद करी अने उमेर्यू के वेदो खिलो धर्म मूलम तो आ प्रकारे वेद इटले ग्नान वेद शब्दनी व्याख्या जोईये तो वेद शब्द आदी उद्दात अने अन्तो धात एम बेरी ते योजायो छे आद्यू द्दात वेद मा ग्नान अर्थ थाईशे एनी साथे साथे करमा रथे ब्रहमांड देव ब्रहम जे ग्नेशे तेनो पन निरदेश थाईशे तो अंतो दात मा विद धातुने करणा अर्थे प्रत्याई लागता एग्नाननू करण एवा अर्थ मा पण यो जाई छे। अर्थ मा प्रुष्ण द्वैपायनने अपांतर तमाना अवतार छे। अन्ने व्यासे वेदने चार भागमा विभग्त कर्यों। पाईलने रुगवेद सिख्वयो, वैशंपायनने यजूरवेद सिख्वयो, जैमीनीने साम अनि सुमंतुने अथर्व वेदनू शिक्षणा आ प्रकारे वेद विस्त्रोत छे एटले तैतर ये ब्रह्मन मा एक सरस्वात छे भरद्वाज रुसी ए त्रण आयुसिया एटले के त्रण सो वर्ष ब्रह्म चर्यनू पालन करी तप कर्यू जीरन सीरन अतिवरुद्ध भरद्वाज पांसे इंद्र आव्या एमने कहुं हे भ अथू आयुसिया आपूं तो तमेशो करो भरद्वाज भरद्वाज कहे ब्रह्म चर्य पाड़ी ग्नान मेड़ूं तेमनी सामें त्राण पर्वत उपस्थित थाया जे अद्रुष्ट पूर्वहता इंद्रे तेमा थी एक मुठी भरी भरद्वाज ने कहुं वेदावाये अनन्त आवई वेदाहा तो आप्रकारे वेद एकले ग्नान अने ग्नाननों कोई छेडो नहोई आ वेदमा रुगवेद अस्टक अने मंडल एम बेरीते विभागायो छे आठ हस्टक एना चौसट हद्याई एविज रिते दस मंडलो मा एनू विभागी करण थयू छे रुगवेद ना विशाई नी वाद करिये तो रुगवेद मा इंद्राधि देवोनी स्तूति एम नू स्वरूप एम नू व्यक्तित्व त Stevens पराक्रमना वर्णन करता सुक्तों अथे-शाथे दार्शनिक सुक्तो, प्रक्रूती सुक्तो, ऐतिहासिक सुक्तो, धर्म नीरप्यक्स सुक्तो अनि समवाद सुक्तो जों गड़े आ संवाद सुक्तो ए एमा भाग लेनार व्यक्तियो ना परस्परना संबंधने संख्याने आधारे आ रिते विभाजित थायाँच। अने एकोक्ती रूपे थाया होई इटले के पोतानी जात साथे वाद थाती होई आ प्रकारे संवाद सुक्तो पांच जुदा जुदा विभाग मा वेह चाईच। आ संवाद सुक्तो विशे किटलाक मन्तव्यो प्रचलित छे। संवाद सुक्तो मा संस्कृत नाट्यना बीज छे एम प्रोफिसर लेवी कहे छे। वाते साची छे, संवाद युक नाट्यात्मक वातावन यग्नमार चाई अने एनी साथे गित संगित जोडाई तो नाट्य अभिव्यक्ती एस सहज बने। ओल्डनबर्ग प्राचिन लोकप्रिय अख्यानोना अउसिस्ट अंशुरूपे संवाद सुक्तो ने जुवे छे। एज प्रकारे विंटर निर्स कथा काव्य, एटले के अर्ध काव्य माई अने अर्ध नाट्य माई ए प्रकारे जुवे छे। आरीते संवाद सुक्तो नी वाद आपने करी। नदी विश्वामित्र सुक्त ए संवाद सुक्त छे। संवाद सुक्त अस्तित्वनी अत्यंत संकूल, जटिल, संगर्ष भरी, संसई अने भीति पूर्ण, तो क्यारेक कृतार्थ ख्षन ने आख्यानुनी पिठीका पर नाट्यात्मक अने प्रत्यक्ष अभिव्यक्ति आपेश। प्रेशी थी तजायला प्रेमी नो उद्दाम प्रलाप, विलाप पन अंकायलो छे। एमा लल्चावता पणियोंने डारती दूती सरमा छे। तो जुगारमा बधूज खोईने शानपन ना किनारे लांगरता जुगारीनो आत्मसंलाप जात साथे वाद छे। एवुज एक व विश्वामित्र सुक्ता। कथा एवीश है कि विश्वामित्र ने ब्रहम मत्रे तेज प्राप्त करवानी इच्छा थाई। एमाटे घाधी पुत्र विश्वामित्र प्रथमतो राजर्शी बन्या परन्तु यग्ण करनार विप्रने सौमपान कर्यावीना ब्रहम मतेज केम के सौम रस्तो जगत नू उपादान कारण मनाता सौम नू प्रतिक छे। आथी विश्वामित्रे ब्रह्मतेजनी प्राप्ती माटे सौम याग करवा पिजवन राजाना पुत्र सुधास पासे प्रचूर धन प्राप्त कर्यूं। आ सौम याग माटेना धनने रथो मा भरी पूर्वे निश्चित करेली यग्न भुमी मा जवा कुशिक पुत्र विश्वामित्र निकडी पड़्या। रस्तामा शुतुद्री अने विपासा न दियावी विपाट न दियावी विश्वामित्र यग्न जिवा विश्व मंगल कारिय करवा माटे नदी युग्मने सुपेरे पार उतारवानी विननती करी। नदी ये एमना ए रदई भावने पार्ख्यों प्रमाणियों औने स्नेह पूर्वक निची नमी विश्वामित्र पार उत्रया। नदी विश्वामित्र सुक्ता रुग्वेद ना त्रिजा मंडर नू तेत्रिस्मों सुक्ता। आ सुक्ता तेरों रुचाओ थी रचायों छे। एमा एक थी बार मंत्र त्रिस्टुक औने तेरमों मंत्र अनुस्टुक मां रचायों छे। एमा चार, छ, आठ अने दस रुचाओ शुतुद्री अने विपात ना मुखे उच्चाराई छे, एटले ए बे न दियो एनी रुशी का छे, तो एक, बे, त्रण, पांच, साथ, नौ, बार, तेर रुचा विश्वामित्र ना मुखे उच्चाराई छे, तेथी विश्वामित एना रुशी छे, समग्र मंदर ना पन विश्वामित्र ज रुशी गणाया छे, एना देवता छे इंद्र, इंद्रे शिते प्रसवं भिक्ष माने एम नदियो इंद्रनी संप्रेलना अने अनुगना याचनानो स्पष्ट उल्लेख करे छे, प्रथमरुचा फिन उडारती, मोजा उचारती, धस्मस्ती, विपाटने शुतुद्रीनी उपमा संस्पर्षे अनुप्रानित अद्भुत स्वभावक्ती छे, प्रपर्वताना मुशती उपस्थात, अश्वे इव, विशिते हासमाने, गावेव, शुब्रे, मातरा, रिहाने, विपाट शुतुद्री प वायशा जवे से, जवेते, परवतना खोडा मा थी, समुद्र तरफ जवानी कामना करती, छुटी मुकेली हरीफाई करती बे घोडी समी, वाचरडाने चाटवा दोडती, बे स्वेत गाई समी, विपाटने शुतुद्री पाणी वेगे वहे छे, विश्वा मित्र, सेज दूर्थी बन्ने नदीने निहाडे छे, नदी स्वयों पितास्वरु परवतना खोडा मा थी, उत्री, पतिस्वरु समुद्र तरफ उछरती कुद्रती जई रही छे, एमाई परवतनदी वच्चे नो बाप दिक्री नो संबंध व्यंजित थयो छे, हिमालये थी निक्डि गोडी निजेम दोर्ती बन्ने नदी वच्चे, अललड, रमतियाड, सक्खी भाव व्यंजित थयो छे, वाचरडाने चाटवा दोर्ती नदियो मा लोक माता सद्रुष रूप व्यंजित थयो छे, आम परवत्ती प्रारंभाईलो पित्रु भाव, नदीना मात्रु भाव मा परिनती पामी भाव वर्तुड पुरु करेच, परवत्तनो पित्रु भाव, नदीनु दुहीतारू तथा समुद्र तरफ प्रेईसी भाव, अने लोक सुंसार तरफ मात्रु भाव, एम विश्वा मित्र पारिवारिक संबंधोनी स्रुंखला रचेच, पहली रुचाज, आ सुक्तनी समवादी मंगल परिणतीनु इंगित रचेच, वेंकट माधव जेटिका कार छे, एमने कहुं छे, कि विश्वा मित्र, विश्वा मित्रने एमने सर्व मित्र काया छे, एम कहीने, एमने रुशीनु मैत्री भाव भर्यू व्यक्तित्वस्चु चुईँ छे, गट्यनी शूब क्षण, अने शूब स्थड सुच्विदेच, शायन बन्ने नदीना व्यक्तित्व नाम निर्वचनकारीने स्पष्ट कारे छे, कूल विपाट नात, विपाश नात वा विपाट, शूब क्षिप्रम, तु तुन्ना, तुन्नेव द्रवती गच्छती इती शुतुद्रे, बन्नेमा विपाट, काठा तोडती तोफानी नदी छे, रुषिये बन्ने नदीयोंना व्यक्तित्वमा रहला भेदने चींद्यों छे, रिहाने ने वत्सम, जिहवया, लेढूम इच्छंत्यों, एम, नदीना वाचरडा ने माटे, आकुड व्याकुड वा खोडो, बे अश्वी, वाचरडाने चाटवा दोडती गाई, एम, अनेक उपमा थी मंडित, स्वभावोक्ती, वात्सल्य, अने रती भावनी भावशबलता रचेश, बीजी रुचामा विश्वामित्र वर्णन पर्थी संबोधन तरफा गडवदेश, विश्वामित्र व तमारा माथी एक बीजी ने मले छे, अहीं परस्पर मा भडी जती, एक थे जती, नदीना वर्णन मा विश्वामित्र निय संबात साद्वानी कामना जणकी उठे छे, अहीं नदीयोंने धस्मस्ता रथीनी उपमा आपाई छे, अच्छा समुद्रम रथ्येव याथ ह, वड आ लोक माताओ किनाराना प्रदेश ने पूष्ट करती जाई छे, सबाराने उर्मी बिही पिन्व माने मात्रुत्वना भावने पूट अपायों छे, एज विश्वामित्र ना वांचितनी सिद्धीनु अमोग साधन पाण बनी रहे छे, त्रीजी रूचा मा पुनह अनन्यतम मात्रु भावनी नदी मा विश्वामित्र प्रतिष्ठा करे छे, अच्छा सिंधुम मात्रुतमा मयासम, स्रेष्ठ माता नदी पासे हूँ आवयो छूँ, आ बन्ने नदी वाचरडाने चाटवा दोडती गाई माता समी छे, मातरा सं रिहाने, अहीं पुनह नदी मा गाई माता देखाई छे, आ मात्रु भाव थी प्रतम स्वसंदर भे उक्ती, अने पची गाई नू प्रती बिम्बन मात्रु भावने और पूट चड़ावे छे, नदी उत्तर वाडे छे चोथी रुचा मा, विपाट सुतुद्री, सहज, लोक कल्याण, तथा इंद्र निर्दिष्ट रूत नू अनुशराण ए बे किनारा वच्चे वही रही छे, अन्य ए नदियो, विश्वा मित्र नी मंच्छा जाणवां मागे छे, किम यूर,